आज हम बनाएंगे bharwaparwal. bharwaparwal बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे 200 ग्राम परवल। परवल को ताज़े ही लेना है। इसके बाद अब हम इसे छील लेंगे। कुछ इस तरीके से छीलना है चाकू की मदद से। सारे परवल को हमने छील दिए हैं और साइड साइड में कट कर देना है कुछ इस तरीके से हल्का सा। इसके बाद अब हम परवल को बीच में कुछ इस तरीके से कट करेंगे। ख्याल रखेंगे कि निचला हिस्सा कटे नहीं और बीच का हिस्सा निकाल लेना है। काफ़ी अच्छे तरीके से ये पूरा निकल चुका है। इसी तरीके से सारे परवल को करना है। इसके बाद मिक्सर जार लेंगे, एक मीडियम साइज़ का प्याज लेंगे, आधा लहसुन, छोटा टुकड़ा अदरक, हाफ टेबल स्पून जीरा, 1 टीस्पून काली मिर्च, आधा कप पानी डालकर इसे ग्राइंड करेंगे। मसाले ग्राइंड हो चुके हैं। हाफ टेबल स्पून नमक, 1 टीस्पून हल्दी पाउडर, हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर, हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर। गैस को ऑन करेंगे और 4 चम्मच मस्टर्ड ऑयल लेंगे। तेल गरम हो चुका है। 2 पिंच जीरा डालेंगे। जो परवल हमने छीले थे वो कढ़ाई में डाल देनी है। अब इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्लेम में रहने देना है और बीच-बीच में इसे लगातार चलाते रहेंगे। ये काफ़ी अच्छी तरीके से चारों तरफ से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसे हम निकाल लेंगे। अब उसी तेल में 2 चम्मच मस्टर्ड ऑयल डाल देंगे। जो मसाले तैयार किए थे वो कढ़ाई में डाल देनी है और एक बार इसे अच्छे से चला लेंगे। 1 कप चना दाल लिए हैं जिसे हमने 2 घंटे तक पानी में भिगो कर रखे थे। एक बार इसे चला लेंगे। इसके बाद 1 कप पानी डालेंगे। एक बार फिर से इसे चला लेना है और फ्लेम हाई कर देंगे। जब अच्छे से उबाल आ जाए तो फ्लेम को लो कर देना है। इसके बाद लीड लगा देंगे और बीच में चेक करते रहेंगे कि पानी सूखा है कि नहीं। पानी काफ़ी अच्छे तरीके से सूख चुका है। लगभग 20 मिनट लगे हैं सूखने में। अब इसे हम थोड़ी देर के लिए 5 से 10 मिनट तक भुनेंगे। थोड़ा सा पानी डाल डालकर इसे भूनते रहना है। अब गैस को ऑफ कर देंगे और ठंडे होने के लिए रहने देंगे। इसके बाद अब हमने जो फ्राई किए थे परवल को वो लेना है और बीच में जो हमने मसाले भुने थे वो परवल में डाल देना है और इसे उंगलियों की मदद से अच्छे से स्टफिंग करना है। दोनों हाथों से कुछ इस तरीके से हल्का सा प्रेस करना है।
ये काफ़ी अच्छे तरीके से स्टफिंग हो चुके हैं। इसी तरीके से सारे परवल को करना है। इसके बाद यहाँ पे दो चम्मच भुने हुए मसाले बचे हैं। एक कप पानी डाल देंगे और एक बार इसे चला लेंगे और फ्लेम को हाई कर देंगे। जब अच्छे से उबाल आ जाए तो फ्लेम को लो कर देना है। फिर स्टफिंग की हुई परवल को कढ़ाई में डाल देना है। इसके बाद लीड लगा देंगे और फ्लेम में तब तक रहने देंगे जब तक पानी सूख जाए। ये काफ़ी अच्छे तरीके से पानी सूख चुका है और परवल भी काफ़ी अच्छे से गल चुके हैं। आप घर पे ज़रूर ट्राई करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और कमेंट देना बिल्कुल भी ना भूलें।